हमारे यूट्यूब चैनल पर। 2018 वाली जो क्लर्क भर्ती है दोस्तों, उससे जुड़ी जो है ना न्यूज़ है, जिनकी जो है ना दोबारा से जो रिवाइज रिजल्ट जारी किया गया था, लिस्ट लगी हुई थी, तो बहुत सारे बच्चों का जो है ना दोस्तों एक साल बाद भी अभी दोबारा से ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है, तो उन्होंने कोर्ट में केस कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, दोबारा चुने जाने पर भी ज्वाइनिंग क्यों नहीं दी जा रही हाई कोर्ट। क्लर्क भर्ती का रिवाइज रिजल्ट हुआ था जारी, एक साल बीता पर ज्वाइनिंग नहीं जा, दी जा रही। सोनीपत के दीपक महला की ओर से दायर याचिका में कहा गया कि अड़तालीस सौ अट्ठावन क्लर्क की भर्ती में तीन सितंबर 2020 को उसका चयन हो गया था और ये भर्ती दोस्तों 2018 की भर्ती थी। उसने नौकरी की, इसके बाद हाई कोर्ट ने तीन सवालों के गलत, यानी कि दोस्तों देखिएगा दो से तीन साल इनकी जॉब हो चुकी थी। फिर जो ना केस किया हुआ था बच्चों ने तीन सवालों पर, जो आंसर की पर दोस्तों केस किया हुआ था, तो तीन सवाल जो है ना फिर जवाब गलत थे HSSC की तरफ से और कोर्ट में जिन बच्चों ने चैलेंज किया था उनके वे राइट निकले, तो इन तीन सवालों के जवाब गलत मिलने पर रिवाइज रिजल्ट जारी करने के निर्देश दिए गए, जिससे जो है ना जिनके गलत थे उन्हें रिलीव कर दिया और रिवाइज रिजल्ट में भी जो है ना दीपक महला का तो चयन हो गया था, लेकिन बहुत सारों को इसमें क्या रिलीव कर दिया गया था। अब उनको एक साल से भी इसमें ज्वाइनिंग नहीं दी जा रही, जबकि दोबारा से उसके ज्वाइनिंग यानी कट ऑफ के नंबर दोस्तों बिल्कुल थे। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के आदेश पर क्लर्क भर्ती के रिवाइज रिजल्ट के बाद भी दोबारा चुने गए उम्मीदवारों को नौकरी के लिए धक्के खाने पड़ रहे हैं। लगभग दो साल नौकरी करने के बाद इन उम्मीदवारों को दोबारा सरकारी नौकरी विभागों में ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है। इस मामले में हाईकोर्ट ने हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग HSSC के सचिव और हरियाणा इंडस्ट्री विभाग के निदेशक को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। जस्टिस विनोद एस भारद्वाज ने कहा कि रिवाइज रिजल्ट के बाद ज्वाइनिंग क्यों नहीं दी जा रही, तो ये याचिका लगाई गई है दोस्तों। रिजल्ट रिवाइज हो चुका, फिर भी जो है ना उनको ज्वाइनिंग नहीं दी जा रही, जिसमें कि रिवाइज रिजल्ट में भी वो है ना बिल्कुल सेफ है, यानी वो जो कट ऑफ थी या जो लिस्ट थी दोस्तों, जो ज्वाइनिंग प्रोसेस थी उसमें भी आ गए हैं, लेकिन उनको क्या है ज्वाइनिंग अभी नहीं कराई गई है और एक साल इसमें हो चुका है। वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।